हलो दोस्तों पीन निउज इंटर्नेशनल में आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है तो आज के हम इस वीडियो में बताएंगे गाजर खाने के अध्भुत फैदे के बारे में गाजर का जुस पीने से होते हैं अनगीनित फैदे आए जानते हैं गाजर का जुस पीने के फै यहां पर आप देख सकते हैं गाजर बिटमिन्स पोसकततों और फाइवर का खजाना है अगर आपको गाजर खाना अच्छा नहीं लगता तो आप अपनी डाइट में गाजर का जुस सामिल कर सकते हैं आईए गाजर के बारे में और बारे में बताएं मेटाबोलिजम सुधारता है इसके फायदे मेटाबोलिजम को सुधारने में होता है गाजर के जुस में कम कैलरीज होता है सोडा और दूसरे डिरिंक के बजाए आप अगर गाजर का जुस पीते हैं तो आपका वजन कभी नही बढ़ेगा गाजर का जुस बाइबल बाइल रिलीज भी बढ़ाता है जिससे मेटाबोलिजम में भी सुधार आता है मेटाबोलिजम से मतलब है वह दर जिससे शरीर में खाने से उर्जा बनती है बाइल जुस से फैट तो फैट को तोड़ने में भी मदद मिलती है 2006 में चुहे पर की गई एक अस्टडी के मताबिक बाइल अधिक सराव से मेटाबोलिजम सुधरता है और तेजी से वजन घड़ता है अगले फैदे की बारे में हम जनकारी दें तो आँख की रोशनी गाजर खाने से आँख की रोशनी अदभूत फैदे ये एक फैदा तो आपने बजपन से ही सुना होगा कि गाजर खाने से आँखों की रोशनी मजबूत होती है गाजर आँखों के लिए फैदे मन्ध होता ह गाजर में बिटा करेटिन पाए जाता है जो विटामिन ये कहीं एक टाइप है यह पावर फुल एंटी अक्सिडेंट में से एक है अगले फायदे तौचा के लिए भी फायदे मंद है अगर आपको बहुत सारी असकीन से जुड़ी समस्याएं है तो गाजर जुस पीना आपक ल्ग करता है इसके इससे आपकी असकीन अची होती है गाजर करने का गुन होता है जिसमें हीलिंग करने का गुन होता है गाहाव से त्वाचा को उबारने में भी गाजर को घुस कर के जुस से मदद मिलती है इमनीटी सिस्टम रखता है दुरुस्त कोल्ड या फ्लू एक या दो हफ्ते के लिए रह सकता है इसलिए इमनीटी इम्मिन सिस्टम का मजबूत रहना आपके लिए बहुत जरूरी है अपनी डेली डाइट में गाजर का जुस्ट सामिल करने से समाप्त तमाम तरह के इंफेक्शन से लड़ने में मदद मिलती है कैंसर के खिलाप सुरच्छा कैंसर तब होता है जब सरीर की कोश्काएं आनियमित तोर पर बिरिधिर होने लगता है चुकि एंटी ऑक्सिडेंट कोश्काओं के डेमेज को रोक सकते हैं इसलिए गाजर का जुस्ट कई तरीके से कैंसर के खिलाप सुरच्छा परदान करता है कम कोलेस्टरॉल। अगर कोलेस्टरॉल नहीं हो रहा है तो आप बिना दवाइ के मदद के गाजर जुस्स से यह काम कर सकते हैं गाजर जूस पोटेसियम का अच्छा स्रोत है जिसकी वज़ा से कोलेस्टॉल मेंटेन रहता है लोवर कोलेस्टॉल से हाट बिमारियां और अश्ट्रोक का खत्रा कम हो जाता है हलाकि दवा बंद करने से पहले डांक्टर की सलाह जरूर लें अगले फायदे की बारे में बात करें जोकि सबसे अची पायदे है प्रेगनेंसी में ऑगयनेन्सी में जूस पीना कापी सावित Хो सकता है इसमें पोटेसियम, कैल्सिय знаешь, परचोमात्रा में होता है और विटामिन एक का भी एक अच्छा सुरूत है कैल्सियम भुरून विकास में जरूरी होता है जबकि फोलेट किसी तरह बर्थ डिफेक्ट को रोक सकता है अमेरिकन कॉलेज ओफ गायक नोस्टिज के मुताविक प्रेगनेंट महिला और ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाओं को प्रती दिन एक हजार मिली ग्राम कैल्सियम की जरूरत होती है गाजर में पाया जाने वाले बिटा करेटिन आपकी संग्या नात्मक समता को भी सुधारता है मेमोरी से जूड़ी समस्या भी दूर करता है मुटापा को कम करता है अब आज के वीडियो में बस इतना ही गाजर से जूरी समप जनकारी हुई समप तो अगले वीडियो तक बने रहे हैं थैंक्यू दोस्तों